जय हिंद। दोस्तों AIBE के एग्ज़ाम में अब लगभग एक महीने बच गए हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको अभी तक उनका प्लान अगर नहीं बना हुआ होगा तो वो लोग के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा कि कैसे आप जो है एक महीने के अंदर अपनी पूरी प्रिपरेशन को बहुत ही अच्छे तरीके से कर लें ताकि इस एग्ज़ाम को आप पास कर लें। देखिए, AIBE के एग्ज़ाम में टॉप नहीं करना होता है, 45% का मार्क्स आपको लेके आना है, जनरल कैटेगरी से आप हैं तो, और आपको 45 मार्क्स यानी कि 45 क्वेश्चन से 50 क्वेश्चन लगभग आपको सही करने हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है एक प्लान और एक स्ट्रेटजी होना आपके साथ। अगर प्लान नहीं होगा, अगर स्ट्रेटजी नहीं होगा आपके पास, तो आप इस एग्ज़ाम में किताब होते हुए भी, साथ में आपके बी आर एक्ट होते हुए भी आप जो है फेल कर जाएंगे। पिछली बार जो है कई सारे लोग फेल कर गए थे, तो इसलिए एग्ज़ाम को हल्के मत लीजिएगा और जो स्ट्रेटजी मैं आपको आज बता रहा हूँ वो पूरी स्ट्रेटजी को आप अच्छे तरीके से फॉलो कीजिए, बिल्कुल ये एग्ज़ाम आपको क्लियर हो जाएगा। और लास्ट में मैं आपको ये एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है गुड न्यूज़ जो है अपने तरफ से बताऊंगा, जो हमारे टेक्स्ट बुक के तरफ से जो है आप सभी के लिए लाया गया है, वो चीज़ भी मैं आपको अंत अंत तक बताऊंगा। तो चलिए, सबसे पहले चीज़ AIBE क्यों ज़रूरी है सभी लोगों के लिए, थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग समझते हैं। देखिए, सबसे पहला चीज़ ये होता है, बहुत सारे लोग होंगे जो या तो प्रैक्टिस कर रहे होंगे कोर्ट में, या जुडिशरी की तैयारी कर रहे होंगे, या किसी दूसरे फील्ड में चले गए होंगे। तो जो लोग जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं कोर्ट के अंदर, उन लोग के लिए AIBE का एग्ज़ाम बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक तो आपको सीओपी मिलता है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस मिलता है। दूसरा सबसे बड़ी खासियत क्या है कि आप अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं इंडिया में कहीं भी, किसी भी कोर्ट में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी, लार्ज जो है आपको लीगल करियर प्रोस्पेक्ट आपका हो जाता है, एक ब्रॉडर कंसेप्ट होता है आपके पास, लाइफ टाइम के लिए जो है एक लाइसेंस हो जाता है, आप प्रॉपर जो है अपने क्लाइंट का केस को फाइट कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके साथ can appear for the other important exam, बहुत सारे अब एग्जाम्स भी हो रही हैं, जुडिशरी की एग्जाम्स हो रही हैं, अ, कोई लॉ ऑफिसर्स की एग्जाम हो रही है जिसमें एडवोकेट्स इनरोलमेंट या AIBE पास आउट ऐसी चीज़ें जो है उसमें मांगी जा रही हैं। तो आपके लिए ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इनरोलमेंट कराना भी ज़रूरी है और साथ में आपको AIBE पास करना भी ज़रूरी हो जाता है। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जुडिशरी के अगर एस्पेक्ट है आपका तो इसके लिए भी ये ज़रूरी है। और देखेंगे अगर तो बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स जो होती है एडवोकेट्स के लिए वो आपको प्रोवाइड होने लगती है। यानी कि आप उन सब एडवोकेट्स वेलफेयर स्कीम जैसे आपका लाइफ इंश्योरेंस है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है, बहुत सारी फाइनेंशियल बेनिफिट्स है, ये सारी चीज़ें जो है आपकी मिलने लगती है। आपकी बार काउंसिल में आप एलिजिबल हो जाते हैं इन सब चीज़ों के लिए। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब देखिए एग्ज़ाम को पास करने के लिए क्या-क्या स्ट्रेटजी है, थोड़ा सा इसमें अगर देखेंगे आप, ये डेट आपने डेडलाइन आपने देखा होगा 22 दिसंबर 2024 को एग्ज़ाम होने वाला है और इसकी एडमिट कार्ड जो है आपका 15 दिसंबर 2024 को आ जाएगा। तो इस समय आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे, एग्जाम अपना देने जाएंगे, आप प्रॉपर जो है अपने एड्रेस वगैरह चेक कर लीजिएगा, देख लीजिएगा कौन से सिटी में आपका एग्जाम पड़ा हुआ है, ये सारी चीज़ें। और ये, ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन भी आया था कि इस बार तो सारे लोग जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसमें। वैसे जो कि फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं बिना बैकलॉग वाले, वो लोग भी इसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं, वो लोग के लिए भी एक अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब तक क्या होता था कि आप इनरोलमेंट करा लेते थे, फाइनली इसके बाद आप जो है AIBE में बैठते थे। अब यहाँ पे क्या है, आपको ये चीज़ भी प्रोवाइड कर दिया गया एलिजिबिलिटी। इसके साथ आप देखिए एलिजिबिलिटी है लॉ ग्रेजुएट्स के लिए जो ऑब्टेन नहीं की है डिग्री। बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स होते हैं जिनके भी डिग्री नहीं मिली होती है, लेकिन एग्जाम पास आउट का एग्जाम दे चुके हैं, रिजल्ट दे चुके हैं, मिल चुका है, तो इनके लिए भी एक बहुत बड़ी बेनिफिट है। इसके साथ देखिए कई सारी चीज़ें हैं जो कि आपको इस बार आपको नया देखने को मिलेगा। कई सारे नए कैंडिडेट्स जो कॉलेज में अभी पास आउट हुए हैं वो सब भी पार्टिसिपेट जो है यहाँ पे करने वाले हैं। तो बहुत ज़्यादा जो है अच्छा हो जाता है ये एग्ज़ाम का प्रोस्पेक्ट। अब देखिए ये सिलेबस सबको पता होगा, नया वाला सिलेबस जो आया है। इस सिलेबस में जो पहला आपका कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है जिससे 10 सवाल आते हैं। इसके बाद आईपीसी है, सीआरपीसी है, आईपीसी के साथ आपका नया वाला भारतीय न्याय संहिता भी आएगा। ये दोनों मिलाकर 8 सवाल पूछे जाएंगे। सीआरपीसी है और भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता दोनों मिलाकर 10 सवाल पूछे जाएंगे। सीपीसी से 10 सवाल पूछे जाएंगे। इसके बाद एविडेंस एक्ट है और भारतीय साक्ष्य अधिनियम नया वाला, इन दोनों को मिलाकर 8 सवाल पूछे जाएंगे। ये हो गए आपके इंपॉर्टेंट लॉ, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आपको 10 10 20 और 8 8 16, ठीक है, यानी कि 10 10 20 30 हो गया ये और प्लस 16, यानी कि 46 जो है आपका यहाँ ये आपके ये, ये 5 सब्जेक्ट्स आपके बन जाते हैं अगर आपने इसको स्ट्रॉन्ग कर लिया है। इसके अलावा अल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल है, 4 अंकों का आएगा। इसमें फैमिली लॉ है जिसमें आपको 8 अंक 8 जो है क्वेश्चन आएंगे। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है 4 क्वेश्चन, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ आपके 3 क्वेश्चन है, प्रोफेशनल एथिक्स से आपके 4 सवाल आएंगे, कंपनी लॉ से आपके देखिए 2 सवाल है। इस तरह से environment, cyber law, labour, industrial law से 4 सवाल आएंगे। टॉर्ट से देखिए 5 सवाल आ रहे हैं और इसके टैक्सेशन है, लैंड एक्विजिशन है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से 2 सवाल आएंगे और यहाँ पे contract act, specific property, negotiable instrument से 8 है, जो है सवाल आएंगे। तो देखिए टोटल मिलाकर 100 सवाल के ये बनते हैं।
अब प्लान क्या है इसको समझिए। देखिए सत्रह लगभग आपके उन्नीस सब्जेक्ट हैं, ये उन्नीस सब्जेक्ट को कवर करना एक महीने के अंदर, देखिए एग्जाम को पास करना है तो आपको ट्रिक अपनाना पड़ेगा, उस ट्रिक के अनुसार अगर चलेंगे तो आप एग्जाम को पास आउट कर लेंगे। पूरा सिलेबस बड़ा सिलेबस है और चूंकि मैं बोल ही रहा हूँ एक महीने के अंदर आपको पास करना है, ये प्लान ही है थर्टी डेज़ का, तो आपको मैं थर्टी डेज़ का पूरा स्ट्रेटजी बताता हूँ कि कैसे आप इसको पास कर सकते हैं। दिमाग में ये रखिए कि आपको फोर्टी फाइव से फिफ्टी, यानी कि आप मान के चल लीजिए सेफ जोन में अगर चले तो पचास क्वेश्चन आपको सॉल्व कर लेने हैं सही सही, क्योंकि होता है कभी-कभी कुछ क्वेश्चन डिलीट हो गए, अलग बात है, लेकिन पचास क्वेश्चन पचास प्लस आपके मार्क्स आने चाहिए, ये आप सेफ स्कोर समझ के चलिए, इतना आपको लाना है, ठीक है। अब इसके लिए आपको क्या-क्या करना है ये चीज़ आप ध्यान से देखिए। ये मास्टर प्लान है। अब इस मास्टर प्लान में एक चीज़ आप देखेंगे, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जो पांच सब्जेक्ट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, छः सब्जेक्ट आपके। एक आपका कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो पढ़िए ही पढ़िए। इसके साथ भारतीय न्याय संहिता आईपीसी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इससे सवाल ज़्यादा आने वाले हैं। सीआरपीसी और बीएनएसएस ये बहुत ज़रूरी है, एविडेंस और बीएसए ये ज़रूरी है, सीपीसी और फैमिली लॉ, ये जो छः हैं, यानी कि सिलेबस में अगर आप आएंगे यहाँ पे आप देखिए फैमिली लॉ से आठ सवाल हैं, आठ सवाल ये हो गया, इसके बाद आपका ये आठ सवाल, दस सवाल, दस सवाल, दस सवाल, आठ सवाल, यानी कि आप ये सारे जोड़ेंगे तो थर्टी ये हो गए और ये आठ आठ आठ, यानी कि यहाँ ट्वेंटी फोर आप कर देंगे तो आपका हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, फिफ्टी सिक्स टोटल हो गया, यानी कि छप्पन, मैं पचास की बात कर रहा हूँ, मैं आपसे पचास की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे छप्पन हो गया आपका, यानी कि आपको केवल और केवल ये पाँच छः सब्जेक्ट टोटल हैं, टोटल सिक्स सब्जेक्ट हैं, इसको आपको फोकस करना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मतलब आप समझिए कि अगर ये छः आपने कर लिया, इसके प्लस पॉइंट ये हैं कि ये छः जो है जुडिशरी में भी आते हैं, लगभग मोस्टली जुडिशरीज में, एपीओ एग्जाम्स में ये सब्जेक्ट इंक्लूड होते ही होते हैं, किसी किसी जगह नहीं हो लेकिन मैक्सिमम जगह आपको मिलेंगे। तो ये पढ़ने का आपका कोई भी चीज़ बेकार नहीं जाने वाला है। प्रैक्टिकल लाइफ में आपको इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस करने के दौरान भी आपको इंपॉर्टेंस आएगी, और साथ में AIBE के एग्जाम के लिए भी। तो ये छः हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। और इसमें आपको कहीं भी लगता है कि आपकी तैयारी में कहीं भी कोई रुकावट है, दिक्कत है, कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके ऊपर जो है आपको अलग-अलग सीरीज लेके आ जाऊंगा, एक एक सब्जेक्ट के ऊपर आपको कंप्लीट करवा दूंगा इस थर्टी डेज के अंदर। इसके बाद बाकी के जो सब्जेक्ट आप देख लेते हैं तो बाकी के सब्जेक्ट में जो जो सब्जेक्ट आपको इंटरेस्ट है, जिसके अंदर भी इंटरेस्ट है, लगता है कि ये, क्योंकि सभी लोगों को सभी लॉ में इंटरेस्ट भी नहीं होता है, लेकिन जो जो सब पेपर में आपको इंटरेस्ट है, टॉट है, साइबर लॉ है, कॉन्ट्रैक्ट है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट है, टीपीए है, इनमें से कुछ भी सब्जेक्ट आप जो भी कर सकते हैं उसको भी आप कंप्लीट कर लीजिए। ये सब्जेक्ट आपको स्ट्रॉन्ग करना है क्योंकि थर्टी डेज है, थर्टी डेज यानी कि आपको कंप्लीट इस पर फोकस कर लेना है। ठीक है, पढ़ना तो सब कुछ चाहिए, लेकिन तीस दिन के प्लान की बात करूं तो ये बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। अब देखिए, अब इस थोड़ा सा प्लान को समझिएगा अगर, तो कॉन्स्टिट्यूशनल डे, जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है इसको दो दिन का समय दीजिए, आईपीसी को आप दो दिन का समय दीजिए, सीआरपीसी और बीएनएस, बीएनएसएस को तीन दिन का समय दीजिए, ये दोनों को दो दिन का समय दीजिए, एविडेंस एक्ट और भारतीय साक्ष्य अधिनियम को दो दिन का समय दीजिए, एविडेंस एक्ट को दो दिन का समय दीजिए और फैमिली लॉ को दो दिन का समय दीजिए। ये सब जोड़िएगा आप तो थर्टीन डेज है। आपको रूटीन बनाना जरूरी है, रूटीन बना लीजिए, रूटीन से पढ़िएगा। आज ये अगर वीडियो आप देख रहे हैं तो आज से आप रूटीन बना लीजिए और इस रूटीन के अकॉर्डिंग पढ़िए। चालू कर दीजिए, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ की बुक खोलिए और दो दिन इसको दीजिए, दो दिन में समाप्त करिए। ठीक है, इसी तरीके से आप जैसे मैंने बताया आपको ये दो दिन प्लस दो दिन, इसके बाद इसका आपको प्लस तीन दिन, इसके बाद आप देखेंगे दो दिन ये, दो दिन ये, सब ये दो दो दिन आपको जो है प्लस दो दो दिन आप देंगे, यानी कि ये सारा आप जो है इतना डेज आप देंगे तो टोटल आपको जो है थर्टीन डेज आपका पड़ेगा। तेरह दिन आपको उन्हें उधर, उधर दे दिया, तेरह दिन के अंदर आपके तेरह दिन से लेकर आप पंद्रह दिन मान के चल लीजिए, पंद्रह दिन के अंदर आपने फिफ्टी सिक्स मार्क्स का कंप्लीट कर लिया। ठीक है, फिफ्टी सिक्स मार्क्स जो है आपने कंप्लीट किया पंद्रह दिन के अंदर ईमानदारी से। ऐसा नहीं कि आपने ऐसे ही कर लिया, आपने बस देख लिया, ध्यान से ईमानदारी से पंद्रह दिन दीजिए, छप्पन मार्क्स आपके कंफर्म हो जाएंगे। इसके बाद बाकी के जो आपके लॉ बच जाते हैं उस पर आप सत्रह दिन दीजिए और हर एक के ऊपर आप कंबाइन करके चलिए, आपके टोटल सब्जेक्ट सब सत्रह सब्जेक्ट बचेंगे, इसमें आपको एक एक दिन जो है सबके ऊपर दे देना है, एक एक दिन सबके ऊपर दे दीजिए। सत्रह ये हो गए। देखिए कभी क्या होता है कि बेयर एक्ट जब अलाउ होते हैं, इस बार भी देखिए नोटिफिकेशन आएगा, अभी तक बेयर एक्ट अलाउ होता था तो आपको बेयर एक्ट से क्वेश्चन खोजने भी आना चाहिए, तो उसके लिए भी पढ़ना जरूरी है। कहते हैं ना कि आपको कोई चीज़ अगर खोजना है तो आपको पता होना चाहिए ना कि पहले से उसके अंदर वो चीज़ कहाँ दी गई होगी, पता ही नहीं है आपको तो फिर प्रॉब्लम होगी, इसलिए आप पढ़ना जरूरी है। आप एग्जाम में अगर बेयर एक्ट अगर अलाउ होता है, लेके जाते हैं अगर आप, तो उस समय आपको खोजने में आसानी हो जाएगी। तो एक एक दिन आप इन पे दे दीजिए, पंद्रह दिन आप इन पे दे दीजिए, ये छप्पन मार्क्स कन्फर्म लेके चलिए, और ये जो आपके पेपर होंगे इसमें से भी कुछ ना कुछ आपके मार्क्स आ ही जाएंगे, तो कंफर्म हो जाएगा कि आप जो है कट ऑफ पास कर जाएंगे। कट ऑफ यानी कि 45% जनरल ओबीसी के लिए है और 40% S T S C disable candidate के लिए है। तो यानी कि आपको चार पैंतालीस से 50 मार्क्स, यानी कि मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं मैं उनसे एक्सपेक्ट करता हूं कि वो 50 प्लस लेकर चलेंगे, 50 प्लस से ऊपर ही उनका आना चाहिए AIBE के अंदर। मेरी पूरी कोशिश रहेगी, शुभकामनाएं रहेगी आप लोगों के साथ। और किसी भी स्टूडेंट को अगर दिक्कत है तो आप हमारे साथ कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए डिटेल्ड जो है पीडीएफ भी दे दूंगा, आपको बता भी दूंगा, गाइड भी कर दूंगा। जहां भी जिस भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम लग रहा है कि नहीं नहीं इसको बताइए कैसे करना है, तो मैं इसके ऊपर वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा। ठीक है, अब है हमारे पास, चूँकि इतना आपने पढ़ लिया है, कंप्लीट आपने ये सारी स्टडी की है, करने के बाद यानी कि आप लास्ट में जो आपके समय है या फिर अभी से आप, क्योंकि एक महीना आपके पास पूरा है, ठीक है, तो एक महीना यानी कि आप जो है टेक्स्ट बुक, यानी कि हमारा जो टेक्स्ट बुक का जो आपका टेस्ट है AIBE के ऊपर डेडिकेटेड टेस्ट है हमारे पास, उस टेस्ट को लीजिए और उस टेस्ट को लगाना चालू कर दीजिए। रोज़ लगाइए, रोज़ टेस्ट लगाइए उसमें। और आपको सबसे अच्छा हमारे पास जब आप जाएंगे टेक्स्ट बुक का ऐप डाउनलोड कीजिए, टेक्स्ट बुक ऐप डाउनलोड कीजिए, या वेबसाइट पे आप गए वहाँ पे जाएंगे आप तो वहाँ पे crack AIBE with Indian super teachers इस तरह से करके आपको एक टेस्ट सीरीज मिलेगा, जो कि पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये का है, लेकिन आपको वो फिलहाल आठ सौ निन्यानवे रुपये का पड़ेगा। ये जो टेस्ट सीरीज है, इस टेस्ट सीरीज को इसमें दस आपको फुल टेस्ट मिलेंगे, फुल मॉक टेस्ट दस, टोटल दस होंगे। इसके साथ दस साल की पीवाईपी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और पूरी डिटेल्ड सॉल्यूशन भी मिल जाएगी। और तीसरा पैंतालीस सब्जेक्ट बेस्ड, जितने भी सब्जेक्ट बेस्ड है उन सब्जेक्ट बेस्ड का जितने भी सब्जेक्ट है उस सभी सब्जेक्ट के टेस्ट भी मिल जाएंगे आपको इसके अंदर। तो सोचिए कितना ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। आपने पढ़ा कंपनी लॉ पढ़ा, कंपनी लॉ बहुत बड़ी है, आपने पढ़ लिया उसको, अच्छा से रिवाइज कर लिया, देख लिया, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि इसके सवाल मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, तो आपको हमारा टेस्ट सीरीज ले लेना है। और टेस्ट सीरीज में आपको कंपनी लॉ का भी क्वेश्चन मिल जाएंगे, सॉल्व लगा लीजिए, क्वेश्चन कर लीजिए, पीवाईक्यू ले लीजिए, पीवाईक्यू सॉल्व कर लीजिए, इसके अंदर फुल टेस्ट तो लगा ही लीजिए, दस फुल टेस्ट देंगे वो पूरा लगा लीजिए। तो इसको जो है इनरोल करने के लिए आपको ऐप डाउनलोड कर लेना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, इसको आप परचेज करें और परचेज करके आप जो है इनरोल कर सकते हैं हमारे साथ। और कहीं दिक्कत होता है आपको तो आप इस वीडियो के कमेंट कीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए जाकर वहाँ पे आपको जो है हेल्प मिलेगा। इसके साथ चंदन सर टेक्स्ट बुक, ये मेरा टेक्स्ट बुक चैनल है, यहाँ पे आप मुझसे ज्वाइन कर लीजिए। चंदन सर टेक्स्ट बुक ये आप सर्च करेंगे टे, टेलीग्राम पे जाकर, तो टेलीग्राम पे आपको ये मिल जाएगा। यहाँ पे मेरे साथ ज्वाइन कर लीजिए, मेरा ये ग्रुप रहेगा, इसके अंदर मैं AIBE के ऊपर कंटेंट शेयर करूँगा। इसके साथ साथ जो आपके करंट अफेयर्स हैं वो भी मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ रेगुलर बेसिस पे, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप मेरे साथ जुड़िए और कहीं कोई दिक्कत लगता है आपको AIBE के अंदर तो बिल्कुल कमेंट कीजिए, आपको हेल्प करेंगे और मैं पर्सनली आपको अच्छे तरीके से क्लास ले लूँगा ताकि आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाए एग्ज़ाम को क्रैक करने में। तो आशा करता हूँ कि आज का ये जानकारी आपको पसंद आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं मिलूंगा आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।